Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the tooth pain. Tooth pain के लिए जो मेडिकल टर्म्स है वो है TOOTHACHE. तो किस तरह से हम उसके ट्रीटमेंट कर सकते हैं कि how to treat the tooth pain और what are the medicines which are used to treat the condition of a toothache. तो TOOTH PAIN को हम किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं, कौन से MEDICINES USE करते हैं, वो सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में स्टडी करेंगे। तो हिंदी में हम उसको कहते हैं दांत का दर्द या फिर दांत के अंदर होने वाली पीड़ा। तो इसका हम किस तरह से इलाज करें, कैसे हम उसके लिए अलग-अलग MEDICINES USE करें, कौन से तरीके होते कि जिससे हम TOOTH PAIN के जो दांत की पीड़ा को कम कर सकते हैं और उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो सीखते हैं आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, mister Amar M Rawal, assistant professor, founder of PharmaRocks. Thank you friends for being a 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल स्टोर पर से भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझिए TOOTH PAIN. तो TOOTH PAIN के लिए जो मेडिकल टर्म जो है दैट इज TOOTHACHE. इसको हम क्या कहते हैं? Toothache, that means tooth pain, कि जब हमारे दांतों के अंदर होने वाली पीड़ा या फिर दांत दर्द। तो Pain और inflammation इन और around the tooth often cause by tooth decay और infection, कि जब हमारे दांतों के अंदर कोई Tooth decay होते हैं, मतलब कि इस तरह से जो टूथ के ऊपर हम देखते हैं कि वो उनके अंदर, अ, सड़न होती है, एज वेल एज उनके अंदर कोई समझे कि बैक्टीरिया या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण कोई infection हुआ है, तो उसके कारण क्या होता है, पेशेंट को Pain होता है। तो Pain या फिर inflammation, तो यहाँ पे दो कंडीशन प्रोड्यूस होती है, एक तो Pain भी होता है और साथ में वहाँ पे होता है inflammation इन और अराउंड द टीथ, टीथ के अंदर की ओर या फिर उसके आसपास आपको Pain होता है और वो रीजन के अंदर होता है inflammation. और ये यूजुअली होता है बाय Tooth decay और बाय द infection.
तो feeling of throbbing pain, feeling of a throbbing pain और swelling इन और around your tooth और gum and also the sharp pain when you touch your tooth और जस्ट द बाइट डाउन। मतलब यह है कि जब आप खाना खाते हो और खाना खाते वक्त समझो कि थोड़ा सा भी आपको बाइट हो जाते हैं वो टीथ के ऊपर, वो टीथ के ऊपर कोई प्रेशर आता है या फिर आप वो टूथ को टच करते हैं, तो उस वक्त आपके जो टूथ के अंदर या फिर जो गम के अंदर काफ़ी शार्प पेन होता है। साथों साथ क्या होता है, वहाँ पे swelling भी होता है, inflammation होता है और जो कंडीशन कही जाती है कि that type of throbbing pain, throbbing pain के ऐसा पेन कि कई बार आप उसको टॉलरेट भी ना कर पाए, ऐसा जो है वो सीवियर पेन या फिर जो throbbing pain की कंडीशन प्रोड्यूस होती है और जिसके कारण आप जो है वो कई बार समझो कि खाना खाते हो तो खाना खाने में भी आपको काफ़ी दिक्कत होती है, बार बार आपको काफ़ी पेन होता है और वो पेन सेंसेशंस के कारण आपकी रूटीन लाइफस्टाइल पे भी अफेक्ट पड़ता है। तो TOOTH PAIN क्या है समझिए फिर अच्छे से अब। तो TOOTHACHE और TOOTH PAIN is cause when the nerve in the root of tooth और सराउंडिंग अ टूथ is irritated. कि जो नर्व्स जो हम कहते हैं कि जो हमारे टूथ के अंदर जो है वो पास होती है, कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो नर्व्स यहाँ पे प्रेजेंट है as well as blood vessels है, कि जो हमारे टूथ को नर्व्स का भी सप्लाई है as well as blood vessel की, जिससे उसको ब्लड मिलता है और साथ में जो सेंसेशंस, तो सेंसेशन के लिए जो नर्व्स है वो नर्व क्या करती है, इरिटेट होती है। तो ये नर्व्स जब इरिटेट होती है और उनके जो रूट होते हैं टूथ के अंदर या फिर रूट ऑफ टूथ के आसपास जो नर्व्स है वो समझो कि इरिटेट होती है, तो उनके कारण पेशेंट को जो है वो पेन सेंसेशंस होते हैं। तो यहाँ पे समझिए एनाटॉमी टूथ की आप देखें तो जो ये ऊपर का जो पोर्शन है ये कहा जाता है उसका क्राउन, नीचे वाला की जो अंदर की ओर होता है वो उसके हो जाते हैं रूट, और जो ऊपर की ओर जो दांत होता है हमारा वो कहा जाता है क्राउन। तो क्राउन के अंदर सबसे ऊपर तो ये इनेमल होता है, फिर जो ग्रे कलर जैसा आप देख रहे हैं, ये है उसका डेंटिन। फिर उसके अंदर रहता है टीथ का पल्प होता है। फिर आसपास उसके सपोर्ट के लिए गम्स होते हैं। फिर नीचे हमारा बॉन और ये है रूट कैनल। ये है रूट कैनल और ये जो रूट कैनल के अंदर होता है ये nerves and blood vessels. Nerves and blood vessel. तो समझो कि आपके ये जो रीजन्स के अंदर कोई इन्फेक्शन हुआ है, कि समझो कि ये रीजन में इन्फेक्शन हुआ है, यहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है, यहाँ पे है, तो किसी भी एरिया में समझो कि आपके इनेमल डैमेज हुए हैं तो उसके कारण भी पेन हो सकता है। डेंटिन में वहाँ पे एब्सेसिस हुए तो उसके कारण भी हो सकता है। पल्प में इन्फेक्शन हुआ तो वो वहाँ पे स्वेलिंग हो सकती है, इन्फ्लेमेशन जो हम कहते हैं। फिर ये गम्स भी कई बार काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, इन्फ्लेमेशन होता है और उसमें से ब्लड निकलता है। फिर ये जो इन्फेक्शन समझो कि आपकी नर्व्स के आसपास और ये ब्लड वेसल्स के पास पहुँचता है तो वो सेंसेशन जो आपके ब्रेन तक ले जाती है और जिसके कारण आपको पेन सेंसेशंस का पता चलता है। तो कई बार क्या किया जाता है कि काफ़ी जो हम सुनते कि आरटीसी का आरसीटी आपने सुना होगा, रूट कैनल ट्रीटमेंट जो करते हैं, तो उससे अंदर ये जो नर्व्स और जो ये जो स्पेशली नर्व्स है, वह का उसका जो सप्लाई है वो कम्प्लीटली समझो कि सर्जरी करके बंद कर देते कि जिसके कारण समझो कि आपको यहाँ पे पेन सेंसेशन हो रहा हो तो भी वो न्यूरॉन्स ही वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा। तो ये है एनाटॉमी ऑफ द tooth. तो उसी तरह से आप समझिए कि जब ये नर्व्स होती है उसी के कारण हमें पता चलता है कि because हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो रिस्पॉन्सिबल है हमें जो भी सेंसेशन होते हैं, क्योंकि पेन भी एक टाइप का क्या है, सेंसेशन। पेन भी एक टाइप का क्या है, सेंसेशन है। और ये सेंसेशन हमें तब होते हैं कि जब हमारे न्यूरॉन्स को वो पता चलता है। तो न्यूरॉन्स के आसपास या फिर जो नर्व्स होती है उसके आसपास कोई भी इरिटेशन होता है तो उसके कारण हमें पता चलता है कि पेन सेंसेशन हो रहा है। और उसके रीजंस ये होते हैं कि डेंटल जो हमारा है टूथ, उसको उसका इन्फेक्शन हुआ है, वहाँ पे डीके हो रहा है, इंजरी हुई है, loss of tooth are the most common causes of the dental pain.
कि किसी इंजरी के कारण अचानक से आपका टूथ रिमूव हो गया है, एक्सीडेंट में भी कई बार ऐसा होता है, या फिर अपने नेचुरली भी कई बार लॉस ऑफ टूथ होता है तो उस वक्त भी अब थोड़ा पेन सेंसेशन होता है, या फिर कोई सर्जरी करके आप निकालते हैं टूथ को तो उस वक्त भी आपको पेन होता है। तो पेन सेंसेशन कैसे पता चलते हैं? तो that is the responsible is a nerve. तो when the nerve in the root of the tooth और surrounding a tooth is irritated, we sense about the tooth pain. Pain may also occurs after an extraction, that is called a tooth is pulled out. कि जब आप दांत को निकालते हैं उस वक्त भी आपको पेन होता है कि अकर्स आफ्टर एन एक्सट्रैक्शन, कि जब टूथ को निकाल दिया जाता है उसके बाद भी पेन होता है। तो ये बात होती है कि बिफोर सर्जरी भी हम कह सकते हैं और आफ्टर, दोनों टाइम थोड़ा जब तक आपको वहाँ पे रिलीफ कंप्लीटली हीलिंग ना हो तब तक जो है वो थोड़ा बहुत पेन सेंसेशंस रहता है। तो सर्जरी से पहले या फिर सर्जरी के बाद या फिर नॉर्मल भी कोई भी रीजंस के कारण TOOTH PAIN होता है तो किस तरह से हम उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं वो हम आगे सीखेंगे। तो यहाँ पे कोजेस समझिए TOOTH PAIN के। तो सबसे पहले तो आपके टीथ काफ़ी सेंसिटिव हो चुके हैं और Sensitive teeth होने का जो रीज़न होता है कि जो सबसे ऊपर का जो लेयर जो हम कहते हैं इनेमल, वो इनेमल समझो कि आपका डैमेज हुआ है तो तुरंत आपको पेन सेंसेशंस ज़्यादा होंगे। या फिर दूसरा रीज़न एक है कि Gum disease, कि जो गम्स होते हैं वहाँ पे कोई डिसीज़ हुई है, उसका इन्फ्लामेशन हुआ है तो भी आपको हो सकता है pain. Impacted tooth, impacted tooth का मतलब ये है कि मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि जो विजडम टीथ हम कहते हैं कि यहाँ पे साइड में आपका ये एक टीथ है विजडम टीथ, और ये वाला एक आपका नॉर्मल टीथ। तो ये नॉर्मल टीथ की पूरी सीरीज जो है वो इस तरह से है और ये वाला टीथ जो है वो साइड में है समझो। तो ये टीथ क्या करेगा, ये वाले टीथ के ऊपर इम्पैक्ट कर रहा है। इम्पैक्ट मतलब कि ये वाला जो विजडम टीथ है वो ये वाले नॉर्मल टीथ के ऊपर अप्लाई कर रहा है प्रेशर। तो उसके कारण क्या होगा, ये प्रेशर के कारण ये टीथ में भी पेन होगा, उसके आसपास भी एक या दो टीथ तक भी वो प्रेशर के कारण पेन सेंसेशन हो सकती है। इवन ये विजडम टीथ का भी को भी आपको पेन होगा। तो ये है इम्पैक्ट कि जब इम्पैक्ट होता है बिटवीन टू और मोर टीथ, कि जब प्रॉपर अरेंजमेंट ना हो टीथ की, तो उसके कारण भी आपको पेन हो सकता है। फिर inflammation of the tooth pulp, कि टूथ का जो पल्प होता है उसका इन्फ्लामेशन है। तो यहाँ पे डायग्रामेटिकली समझे कि infected pulp tissue and inflame pulp tissue. तो इन्फ्लेम्ड पल्प आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाली साइड में उसका इन्फ्लेमेशन हुआ है और ये साइड इन्फेक्टेड हुई है। फिर डीके भी होता है कि जिसको हम कहते हैं कि हमारे दांत के अंदर जो सड़न होती है, तो धीरे धीरे जो सड़न होती है वो नीचे की ओर पहुंचती है और वो उसके अंदर जो कैविटीज़ प्रोड्यूस हो जाती है, वो कैविटीज़ के अंदर कई बार बैक्टीरियल ग्रोथ भी हो जाती है और वो बैक्टीरियल ग्रोथ के कारण काफ़ी इन्फेक्शन फैलता है और ये इन्फेक्शन के कारण ही आपको पेन होता है। इवन जब ये कैविटीज़ होती है डीके के कारण, तो वहाँ पे आप जो भी कुछ खाना खाते हैं वो भी वहाँ पे फील हो जाता है, या फिर आप कोई ब्रश करते हैं या फिर कोई भी ऐसी चीज़ कि वहाँ पे समझो कि टच हो जाती है, तो उसके कारण आपको काफ़ी पेन सेंसेशंस होते हैं। इवन नीचे की ओर देखें तो रूट जो है वहाँ पे एब्सेसिस हो चुके हैं, वहाँ के जो लिगामेंट्स का इन्फ्लामेशन हुआ है, नर्व्स जो नर्व होती है उसको इरिटेशन होता है। तो ये सभी के कारण TOOTH PAIN होता है। Tooth decay, Abscess जो हमने बात की, Cracked tooth कि आपका टूथ के अंदर क्रैकिंग हुई है कि कोई ऐसी चीज़ खाने में आ गई अचानक से, कोई प्रेशर ऐसा आपको दांत में आया और उसके कारण क्रैक हुआ है या फिर प्रेशर आ चुका है, तो भी जो है वो पेन हो सकता है। And microbial infection, microbial infection के माइक्रोबियल की चाहे कोई बैक्टीरिया हो या फिर वायरस हो, फंगाई किसी या पैरासाइट्स, किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के इन्फेक्शन के कारण भी ये जो सेंसिटिव एरियाज होते हैं हमारे टीथ के, वो होते हैं इन्फेक्टेड, कि उनका उनको पहले इन्फेक्ट होते हैं और उसके बाद उनका इन्फ्लामेशन होता है, डैमेज होते हैं, और वो उसका जो मेन पता कैसे चलता है कि जब पेन सेंसेशन होते हैं वहाँ पे तो ही पता चलता है कि वहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम है, वरना शुरुआत में तो ऊपर की ओर ही माइनर डीके होता है, फिर ये डीके और नीचे नीचे तक जाता है और जब वो न्यूरॉन्स के तक पहुंच जाता है तब आपको उसके सेंसेशंस पता चलते हैं, तब तक आपको कोई पेन, पेन सेंसेशंस नहीं होते। तो ये है टूथ पेन्स के कोजेस। साइन एंड सिम्टम्स हम देखें तो सीवियर परसिस्टेंट थ्रोम्बिक टूथेक, कि इतना सीवियर थ्रोम्बिक टूथेक कि कई बार आप उसको टॉलरेट भी ना कर पाए। तभी जो हमने बात की कि जो टूथ इम्पैक्ट जो होता है यहाँ पे, इम्पैक्ट ऑफ टूथ कि ये जो दो टूथ है वो एक दूसरे के साथ कर रहे हैं काफ़ी इम्पैक्ट। तो ये जो इम्पैक्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, इवन ये कि जो हमारा विजडम टीथ है और उसके आसपास रहे, ये नंबर वन और इसको नंबर टू दे, या फिर इस टाइप के डायग्राम में देखिए कि ये विजडम, ये वन टू, तो ये जो टीथ है वो यहाँ पे प्रेशर अप्लाई कर रहा है और ये टूथ भी यहाँ पे प्रेशर अप्लाई करेगा। तो क्या होगा आप देखो, ये जो इम्पैक्ट के कारण यहाँ पे क्या होगा, रूट कैनाल है ये। रूट कैनाल में हमें पता है कि प्रेजेंट है ब्लड वेसल्स एंड नर्व। तो जैसे ही वो नर्व्स को टच होता है बार बार और प्रेशर देता है तो वो पेन सेंसेशंस आपके ब्रेन तक पहुंचते हैं और आपको पेन सेंसेशन होता है। इवन यहाँ पे देखिए कि इंजरी समझो कि आपको हुई है, इन्फ्लेमेशन हुआ है, या फिर ये जो गम्स हम कहे, गम्स रिलेटेड प्रॉब्लम हुआ है, तो भी पेन सेंसेशन आपको होते हैं। तो ये जब देख रहे हैं आप किस तरह से डीके होना स्टार्ट हुआ है या फिर सॉफ्ट हो गए हैं आपके पल्प्स, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन के आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रेडनेस काफ़ी एंड इन्फ्लेमेशन समझो हुआ है। तो ये सभी के कारण जो है वो पेशेंट के साइन एंड सिम्टम्स में तो मेन ही वही है कि पेन। और पेन के कारण क्या होता है दूसरी के sensitivity to hot and cold temperature. Even आप कुछ आप गर्म खाना खाते हैं तो भी आपको टॉलरेट नहीं होता और काफ़ी ठंडा लोगे तो भी आपको जो है वो सेंसिटिविटी रहती है। Sensitivity to the pressure of chewing और बाइटिंग, कि जब हम बाइटिंग करते हैं, कुछ भी बाइट करते हैं, चबाते हैं, उस वक्त काफ़ी पेन होता है और वो थ्रोम्बिक TOOTHACHE हम कह सकते हैं, वो कह सकते हैं हम थ्रोम्बिक TOOTHACH या फिर सीवियर पेन जो है वो कंडीशन प्रोड्यूस होती है। उसके कारण फीवर हो सकता है, बिकॉज जब आपके बॉडी के अंदर बैक्टीरिया ग्रो करते हैं तो बैक्टीरिया को रिड्यूस करने के लिए इम्यून सिस्टम काम करती है, तो उस वक्त बॉडी टेम्परेचर हमारा इंक्रीज होता है कि वो एक सिम्टम डेवलप होता है फीवर और स्वेलिंग इन द फेस और चीक्स। कि समझो कि ये टूथ के आसपास काफ़ी प्रेशर आ रहा है, पेन सेंसेशन हो रहा है, तो चीक्स का पोर्शन या फिर फेस का जो पोर्शन है तो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगा, स्वेलिंग हो जाएगी फेस की, या फिर जो आपके चीक्स हम कहें तो वहाँ पे भी काफ़ी स्वेलिंग होती है।
तो what is the treatment of the tooth pain? तो सबसे पहला ऑप्शन है कि PAIN RELIEVERS, कि सबसे पहले तो जो सिम्टम है उसको हम रिड्यूस करवाए PAIN RELIEVERS को, कि एनाल्जेसिक मेडिकेशंस हम कहते हैं। फिर एंटीबायोटिक्स दी जाती है to control the microbial growth. फिर स्पेशल मेडिकेशंस की जो DENTAL ANALGESIC कही जाती है कि स्पेशली डेंटल पेन जो होता है वो रिड्यूस करने वाले DENTAL ANALGESICS. Inflammation को कम करने के लिए non steroidal anti inflammatory drugs दी जाती है। सॉल्ट वाटर रिंस कि जिससे आप गार्गल या फिर जो माउथ वॉश की जो हम बात करते हैं तो गार्गलिंग कर सकते हैं by using salt water. CLOVE OIL best option है to reduce the TOOTH PAIN. फिर कोल्ड कॉम्प्रेस, तो वो ये आपके लिए ये वर्ड नया होगा, मैं आगे आपको समझाता हूँ कि what is the cold compress. और कोई ऑप्शन काम ना करे तो लास्ट में आपको DENTAL SURGERY भी करवानी पड़ती है। तो सबसे पहले समझिए कि salt water rinse for TOOTH PAIN, कि जो सॉल्ट वाटर कि जिसको हम कहते हैं सोडियम क्लोराइड NaCl, तो if we have a toothache and until, uh, we can get to the dentist, one of the best thing we can do is swish warm using the salty water around in our mouth. कि आप जो है वो सॉल्ट लीजिए, गुनगुना सा पानी लीजिए थोड़ा सा गर्म, और उससे जो है वो आप जो रीजन के अंदर आपको ऐसा हो रहा है कि समझे कि आपको लेफ्ट साइड के टीथ में ऐसा हो रहा है, राइट साइड या फिर, अ, दोनों साइड में आपको ऐसे पेन सेंसेशन हो रहे हैं, तो अच्छे से गार्गलिंग करिए कि जो हम कहते हैं, अ, सॉल्ट वाटर से ओरल कैविटी को रिंस करना। A good mix is one half teaspoon full table salt to 8 ounce of water. मतलब कि आप, अ, सिंपल भी मैं आपको बताऊँ तो एटलीस्ट आप, अ, 100 एम एल या फिर एक ग्लास जितना पानी लीजिए और उसके अंदर एक चम्मच जितना सॉल्ट डाल सकते हैं कि आपका वाटर अराउंड 1 ग्लास और उसके अंदर एक चम्मच जितना आप सॉल्ट डालिए कि जो आपको ज़्यादा सॉल्टी भी ना लगे और ज़्यादा वो एक्सेसिव सॉल्टी भी ना हो, नॉर्मल सॉल्टी भी ना हो, मीडियम हो, इस तरह से आप बनाइए और spit it out, don't swallow it. ये पॉइंट खास इंपॉर्टेंट, आपको ये स्वेलो नहीं करना है, स्प्लिट इट आउट मतलब कि आपको जस्ट रिंस करना है ओरल कैविटी को, तो उसको स्वेलो नहीं करना है, आपको उसको थूक देना है तुरंत ही, कि जैसे हम ब्रश करते हैं सुबह, उस वक्त जैसे आप कुल्ला करते हो सेम लाइक that कि you have to just rinse your oral cavity by using this salt water. और ये वाटर थोड़ा सा गर्म रखना है, वार्म। और वार्म भी इतना ही करो कि जितना आप सेंस टॉलरेट कर सको, ज़्यादा गर्म भी नहीं, ज़्यादा ठंडा भी नहीं, मीडियम जो है वो आप उसको गर्म करिए और उससे आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। फिर सेकंड ऑप्शन है डेंटल एनाल्जेसिक्स। तो डेंटल ANALGESIC के अंदर पॉपुलर कोई मेडिकेशंस की हम बात करें तो that is the clove oil. तो CLOVE OIL के अंदर एक केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स होता है, उसका active ingredient that is eugenol, which is a natural anaesthetic. Anaesthetics मतलब कि ऐसे मेडिकेशंस कि जो टेम्पररी वहाँ पे आपके पेन सेंसेशंस को कम कर देते हैं कि वो एरिया जो है वो आपका इवन वहाँ पे टच हो तो भी आपको उसके सेंसेशंस आपके नर्वस सिस्टम की तरफ नहीं पहुँचते। तो नेचुरल एनेस्थेटिक्स का ये काम करते हैं और उसके कारण ये जो है वो रिड्यूस करती है numbness and reduce the pain which is occurs due to the toothache. It help helps numb and reduce the pain to ease a toothache. कि TOOTHACHE को कम करने के लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। And eugenol also has have natural anti inflammatory property, कि नेचुरली एंटी इंफ्लेमेटरी है जिसके कारण ये क्या करेगा, एक तो एनेस्थेटिक का भी काम करेगा एज वेल एज Inflammation भी आपका रिड्यूस करेगा। So it may reduce the swelling and irritation in affected area, कि जो भी आपका एरिया अफेक्टेड है वहाँ पे जो है जो पेन कम करेगा। तो समझो कि तुरंत आपके पास ये CLOVE OIL अवेलेबल नहीं है, तब तक आपके घर में समझो कि ये क्लव हो तो भी ये क्लव जो है वो आप आपके वहाँ पे आपको पेन हो रहा है वो रीजन में आप जस्ट रख सकते हैं। तो वहाँ पे भी थोड़ा-थोड़ा जब इसका रिलीज़ होगा एक्सट्रैक्ट तो उससे आपको फ़ायदा होगा। और बेस्ट रहेगा कि आप CLOVE OIL भी आप यूज़ करें तो ये CLOVE OIL आपको काफ़ी फ़ायदा देगा कि जो काम करेगा नेचुरल एनास्थेटिक का काम करेगा as well as anti inflammatory का काम करेगा कि जो रिड्यूस भी स्वेलिंग, स्वेलिंग रिड्यूस करेगी एज वेल एज इरिटेशन को रिड्यूस करेगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है कोल्ड कॉम्प्रेस। तो कोल्ड कॉम्प्रेस क्या है वो समझिए आप अच्छे से। तो कोल्ड कॉम्प्रेस मतलब कि आपको यूज़ करना है आइस वाटर बैग।
आइस वाटर बैग मतलब कि आपके जो फेस है उसके आसपास आपको ये जो बैग है उसके अंदर फिलअप किया है ice. Ice is fill up with this bag और ये बैग से आप जो आपके एरिया के अंदर पेन हो रहा है तो आपके चिक्स के पास रखिए और जिससे क्या होगा कि एक कोल्ड कॉम्प्रेस मिलेगा to the side of your face. So if we not the swelling और simply want to relieve the pain from the toothache, try a cold compress to the side of our face. A cold compress might help to reduce the swelling and ease the inflammation. कि बिना किसी मेडिकेशन से सिर्फ आइस वाटर बैग वहाँ पे रखने से, ऐसा नहीं है कि आइस को आपके अंदर रखना है, आइस को जो है वो फील कर देना है आपके आइस। कैसे करना है देखिए, क्रश सम आइस, कि थोड़ा बहुत आइस आप क्रश करिए and fill into the ice bag और ice into a wash cloth to be use as a cold compress. कि इस तरह से आप आइस वाटर बैग या फिर किसी कापड़ के अंदर, आपके रुमाल के अंदर आइस को रखिए थोड़ा बहुत क्रश करके और उसका जैसे हम सेक करते हैं या फिर मालिश करते हैं उस तरह से जस्ट आइस वाटर बैग से आप वो रीजन को कोल्ड कॉम्प्रेस दीजिए कि जिसके कारण आपको स्वेलिंग एज वेल एज जो इन्फ्लेमेशन जो हम कहते हैं उससे आपको फ़ायदा होगा। तो fill ice into the ice bag और ice into a wash cloth and use as a cold compress and side of our face, कि हमारा जो फेस होता है उसके साइड बाय साइड आप थोड़ा बहुत उसका सेक दीजिए कोल्ड कॉम्प्रेस का, कि जिससे भी आपको पेन कम होगा। तो यह तक बात थी होम रेमेडीज, जैसे कि आप घर पे तुरंत जब समझो कि पेन हो रहा हो तो उस वक्त पेन को कंट्रोल कर सकते हैं। फिर बात आती है एनाल्जेसिक्स मेडिकेशंस की, पेन रिलीवर्स की, कि जैसे कि पैरासीटामोल है कि जो ओवर द काउंटर भी अवेलेबल है, non steroidal anti inflammatory drugs है जैसे कि एस्पिरिन है आपके पास, नेप्रोक्सिन है, आइबुप्रोफेन है, तो वो आप ले सकते हैं या फिर पेशेंट को दे सकते हैं to reduce the pain sensation की जो एनाल्जेसिक्स के काम करेंगे। और पैरासीटामोल भी समझो कि आपके घर पे है तो वो भी आप ले सकते हैं, उससे भी पेन सेंसेशंस जो है वो कम होते हैं। तो एक तो नॉन ओपिएट पेन किलर्स की जो एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक है, बिकॉज समझो कि सिम्टम फीवर भी है पेशेंट को, कि पेशेंट को फीवर भी हो रहा है TOOTHACHE के कारण और साथ में उसका दूसरे सिम्टम से pain as well as fever, तो उस वक्त पैरासीटामोल बेस्ट रहेगा। इन्फ्लामेशन भी है तो उस वक्त आप एस्पिरिन दे सकते हैं या फिर नेप्रोक्सिन, आइबुप्रोफेन दे सकते हैं कि जो पेशेंट के इन्फ्लामेशन रिड्यूस करेंगे, पेन सेंसेशंस कम करेंगे और फीवर भी उसका कम करेगी। फिर दूसरा पेन किलर हम देखें तो aceclofenac is also one of the best option कि एसिक्लोफेनेक है, डाइक्लोफेनेक है, कि वो भी यूज़ करने से हम जो पेन सेंसेशन है वो रिड्यूस होते हैं। तो एसिक्लोफेनेक जो हम बात करते हैं कि aceclofenac is non steroidal anti inflammatory drug. It works by blocking the release of certain chemical messengers that cause the pain and inflammation. कि जो रेडनेस एंड स्वेलिंग के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो केमिकल्स होते हैं उनको ब्लॉक करके ये मेडिकेशंस काम करता है, और जिसके कारण जो कोजेज है पेन होने के या फिर इन्फ्लामेशन होने के वो केमिकल मैसेंजर्स को ही ये ब्लॉक करता है, जिसके कारण आपको सेंसेशंस कम होते हैं। एसिक्लोफेनेक की तरह डाइक्लोफेनेक भी है। It is also use to relieve the pain, swelling and joint stiffness caused by arthritis as well as toothache, headache, सभी के अंदर ये यूजफुल है। तो एसिक्लोफेनेक सस्टेन रिलीज टैबलेट भी आती है कि जो धीरे धीरे रिलीज होती रहेगी और आपका जो पेन सेंसेशंस कम करेगी। Same like that diclofenac sodium and paracetamol का भी कॉम्बिनेशन अवेलेबल होते हैं। तो ये पेन किलर्स की बात है कि जो एनाल्जेसिक क्लास के मेडिकेशंस हम कहते हैं। फिर बात आती है कि माइक्रोब्स को कंट्रोल करने की, कि जब आपकी, अ, गम्स का इन्फेक्शन हुआ है, Abscess है, और TOOTHACHE हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में कि जब वहाँ पे कैविटीज़ है और वहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ है और उसके कारण भी पेन हो रहा है, तो उस वक्त एंटीबायोटिक्स जो है वो काफ़ी बेस्ट रहते हैं। तो antibiotics of the penicillin class such as penicillin and amoxicillin are the most commonly used to help to treat the tooth infection. कि जो पेन का रीज़न टूथ इन्फेक्शन है, कि टूथ के अंदर जब इन्फेक्शन होता है बैक्टीरियल या फिर माइक्रोबियल इन्फेक्शन होता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए हम ये एंटीबायोटिक्स देते हैं कि their anti microbial activity reduce the amount of bacteria causing the pain. कि जो बैक्टीरिया होते हैं या फिर कोई भी माइक्रोब्स है, उनको ये किल करती है और उनकी ग्रोथ इनहिबिट कर देती है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं एमोक्सिसिलिन कॉम्बिनेशन में पोटासियम क्लेवुलेनेट के टैबलेट्स की जो काफ़ी इफेक्टिव रहती है as a antibiotic to treat the tooth pain. फिर बात है सेकंड that is cephalosporin. तो सेफालोस्पोरिन्स के अंदर सेफ्ट्रिएक्सोन, तो सेफ्ट्रिएक्सोन भी काफ़ी पावरफुल एंड इफेक्टिव एंटीबायोटिक है कि जो यूज़ होता है to treat the toothache and tooth infection. Cefuroxime भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, वो भी इफेक्टिव है। सेफेपाइम सालबैक्टम के इंजेक्शन्स अवेलेबल होते हैं। तो सेफेपाइन सेफ्ट्रिएक्सोन की जो सेफालोस्पोरिन्स हम कहते हैं वो भी काफ़ी इफेक्टिव है। फिर antibiotic that is metronidazole may be given for some type of bacterial infection. It sometimes prescribed with penicillin in order to cover larger variety of bacterial species. कि कई बार कॉम्बिनेशन में जो एम्पीसिलिन या फिर एमोक्सिसिलिन के साथ हम उसको देते हैं कि जिसके कारण जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक हम कहते हैं कि वैरायटी ऑफ बैक्टीरियल स्पीसीज के सामने ये अपनी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करते, जिसके कारण कई बार आप प्रिस्क्रिप्शन के अंदर मेट्रोनिडाजोल भी देखेंगे कि जब आपको TOOTH PAIN हो रहा है या फिर टूथ इन्फेक्शन है। इवन जब DENTAL SURGERY की जाती है उसके बाद भी ये दिए जाते हैं कि जिसके कारण कोई माइक्रोबियल ग्रोथ ना हो और आपका जो हीलिंग है वो भी अच्छे से हो जाए, माइक्रोबियल ग्रोथ भी ना हो, पेन सेंसेशंस भी ना हो और वो जो है वो अच्छे से रिलीफ हो जाए। तो other antibiotics also work to reduce the growth of microorganism in oral cavity and reduce the pain and infections that are azithromycin, then erythromycin, third that is ampicillin and cefixime. तो ये सभी एंटीबायोटिक्स मेडिकेशंस की जो एंटी माइक्रोबियल है, कुछ ऐसे है कि जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स हम कहते हैं, वो भी टूथ इन्फेक्शन और उसके कारण होने वाले TOOTH PAIN के अंदर प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो these are the prescription medications की प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ, मेडिकल सुपरविजन के साथ ही आपको ये यूज़ करनी होती है। अब समझो कि मेडिकेशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है पेशेंट को या फिर सर्जरी से ही आप आगे ट्रीटमेंट कर सकते हैं TOOTH PAIN की, तो dental surgery is an any of number of medical procedures that involves artificially modified dentition.
आर्टिफिशियली जब कोई ट्रीटमेंट की जाती है आपके ओरल कैविटी के अंदर, जैसे कि surgery of the teeth, gums and jaw bones, तो वहाँ पे समझो कि टीथ को रिमूव करना है, उसको रिमूव करना है, तो कोई भी माइनर या फिर मेजर DENTAL SURGERY वो फिर ऑप्शन रहते कि जब आपको पेन सेंसेशन होते हैं और उसमें समझो कि रिमूव किया जाए आपका टीथ, वहाँ पे कैप लगाई जाए कि जो कैपिंग किया जाता है, रूट रूट कैनाल ट्रीटमेंट का भी एक ऑप्शन रहता है, और जो वहाँ पे हम फिलिंग करते हैं कि समझो कि कैविटीज़ को अच्छे से फिल कर देना कि फिल द कैविटीज़, तो ये सब अलग अलग सर्जरी के ऑप्शंस रहते हैं और medications for the TOOTH PAIN की। ये हमारा स्पेशल लेक्चर था अबाउट द TOOTH PAIN की जिसको हम TOOTHACHE कहते हैं। So thank you friends for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए। व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, nine four two six one eight zero three six WhatsApp helpline number. Access करिए study material, test series and video lecture on a PHARMAROCKS. So good luck and all the best.